नमस्कार साथियों, सभी लोगों का स्वागत है हमारे इस चैनल मौर्य गुरु एकेडमी में। साथियों, आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ मध्य प्रदेश से जितने भी टेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं, सभी लोगों के लिए बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार हो रहा है रिजल्ट का। तो दोस्तों, आप लोगों के लिए मैं जानकारी देने जा रहा हूँ बोर्ड की तरफ से, एमपी बोर्ड की तरफ से अपडेट आया है टेंथ ट्वेल्थ का एग्ज़ाम और रिजल्ट कब आएगा, यहाँ पर आपको पूरी जानकारी मिलेगी इस वीडियो के माध्यम से। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं पूरी अपडेट। साथियों, इस वीडियो को देख रहे हैं तो एक लाइक कर दीजिएगा। चलिए पूरा आपको बताने जा रहे हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने स्पष्ट कर दिया है कि माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश द्वारा आयोजित दसवीं हाई स्कूल एवं बारहवीं हायर सेकेंडरी स्कूल परीक्षा का आयोजन हर साल में होगा, ठीक है ना। अब आप लोगों को बता दिया जाए कि स्टूडेंट को जनरल प्रमोशन नहीं दिया जाएगा। Madhya Pradesh board of secondary education ने अपनी सारी तैयारियां पूरी कर ली है। यहाँ तक कि यहाँ तक कि आपको बता दिया जाए कि दोनों कक्षाओं के लिए रिजल्ट की संभावित तारीख भी तय कर दी गई है। दोनों कक्षाएं मतलब दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट भी तय कर दिया गया है। आप लोगों को इस वीडियो में पूरा बताऊंगा। तो आगे की अपडेट जानने के लिए साथियों, ऐसे न्यू से न्यू अगर आपको अपडेट चाहिए, जितने भी टेंथ ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं, मैं सभी लोगों को से कह रहा हूँ, मैं सभी लोगों से छात्र हूँ चाहे छात्राएँ हों, सभी से बता रहा जा रहा हूँ कि अगर ऐसे आप लोगों को अगर अपडेट चाहिए तो सभी लोग मेरे चैनल से जुड़ जाएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इससे क्या होगा कि हम जितने भी अपडेट आप लोगों को बना के बिहार बोर्ड से, चाहे एमपी बोर्ड से, चाहे कितने भी कोई भी हम रिजल्ट को लेके और एडमिशन ऐसे रिलेटेड वीडियो बनाते रहते हैं। तो दोस्तों, जैसे एमपी बोर्ड का जितने भी स्टूडेंट हैं, अगर बोर्ड की तरफ से कोई भी जानकारी स्थगित होगी, सबसे पहले मैसेज और वीडियो प्रोवाइड हमारी टीम कराएगी। तो हमारे चैनल से जुड़ जाएं ऐसे न्यू से न्यू वीडियो प्रोवाइड करने के लिए, ठीक है। चलिए अब आप लोगों को पूरी जानकारी देते हैं कि दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट अलग-अलग जारी होगा। आप लोगों को बता दिया जाए कि दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट अलग-अलग जारी होगा। लॉकडाउन होने के चलते दसवीं और बारहवीं के पेपर स्थगित हुए थे। दसवीं की स्थगित दो परीक्षाओं में निरस्त कर दिया गया है। वहीं कक्षा बारहवीं के स्थगित पेपर के लिए देख सकते हैं नई तारीख का ऐलान किया गया है। यह आप लोगों को अपडेट भी दिखा देता हूँ। नई तारीख का ऐलान किया गया है। दसवीं की कॉपियों का मूल्यांकन कार्य भी लगभग पूरा होने के होने पूरा हो होने जा रहा है, ठीक है ना। दसवीं का जो मूल्यांकन की कॉपी है, जांच पूरा हो रहा है, होने ही वाला है। आप लोगों के लिए बता दूं तो माध्यमिक शिक्षा मंडल के सचिव का कहना है, जो माध्यमिक शिक्षा मंडल है, जो सचिव का कहना है कि सारी तैयारियां पूरी होने के बाद जून के दूसरे सब हफ्ते में, देख सकते हैं जून के दूसरे हफ्ते मतलब चौदह से पंद्रह जून तक दसवीं का रिजल्ट घोषित किया जा सकता है। आप लोगों के लिए बता दिया जाए, ये अपडेट MP BOARD की तरफ से है। चौदह और पंद्रह जून तक आप लोगों का दसवीं का जो रिजल्ट है, जितने भी दसवीं के छात्र हैं, चाहे छात्र हों चाहे छात्राएं हों, उनका रिजल्ट घोषित किया जाएगा। अब आप लोगों के लिए जानकारी ये दे दिया जाए कि जो बारहवीं की कक्षा के स्टूडेंट हैं उन लोगों के लिए बता दिया जाए, बारहवीं के जो कक्षा के स्टूडेंट हैं उन लोगों का देख सकते हैं जुलाई के महीने में घोषित किया जाएगा। दसवीं का कक्षा का रिजल्ट है चौदह से पंद्रह जून तक घोषित होगा और बारहवीं के कक्षा का रिजल्ट जो है वो जुलाई के महीने में घोषित किया जाएगा। आप लोगों को बता दिया जाए कि मध्य प्रदेश में ऐसा पहली बार हो रहा है कि जबकि दोनों कक्षाओं का रिजल्ट अलग-अलग जारी किया जाएगा। दसवीं और बारहवीं के रिजल्ट में एक महीने या पंद्रह दिन का अंतर रहेगा। आप लोगों को बता दिया जाए साथियों, जितने भी टेंथ ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं, इससे पहले दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट एक साथ ही घोषित किया जाएगा। दोस्तों, आप लोगों को ऐसी जानकारी आप लोगों को कोई भी किसी भी चैनल के जरिए नहीं मिलेगा, क्योंकि चैनल पे एक से एक अपडेट आते रहते हैं, लेकिन वीडियो बनाते रहते हैं लोग, लेकिन सही महत्वपूर्ण जानकारी नहीं देते हैं। आप लोग इसीलिए परेशान भी होते हैं और उन लोगों से जुड़े रहते हैं तो आप लोगों को ज़्यादा परेशानी हो जाती है। तो साथियों, ऐसे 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 अपडेट अगर सही रियल अपडेट चाहिए आप लोगों को तो हमारे चैनल से जुड़े, हमारी टीम आप लोगों को रियल टू रियल अपडेट देगी और सही सही माध्यम से आप लोगों को खबर भी बताएगी। तो चलिए आगे की भी अपडेट पूरा जानते हैं। कापियों का हो रहा है मूल्यांकन। आप लोगों को बता दिया जाए कि हर जिले में लॉकडाउन से पहले ली गई परीक्षाओं की कापियों का मूल्यांकन कार्य सुचारू रूप से चल रहा है। कापियों के मूल्यांकन का कार्य 25 अप्रैल से शुरू किया गया था। आप देख लीजिए, आपको पूरा अपडेट बता रहे हैं। 25 अप्रैल से शुरू किया गया था। 30 देख सकते हैं, 30 साल बाद शिक्षकों को घर पर ही कापियों चेक करने के देख सकते हैं चेक करने के लिए दी गई। उसके बाद परीक्षा केंद्र पर डिप्टी वेक्लियर देख सकते हैं कि मौजूदगी में कापियों पर नंबर चढ़ाए गए। कापियों का मूल्यांकन तीन चरणों में किया जाना है। दसवीं कक्षा के सत्तर फीसदी और बारहवीं कक्षा के तीस फीसदी कापियों का मूल्यांकन कार्य पूरा हो चुका है। आप लोग बता दीजिए, दसवीं के सत्तर फीसदी हो चुका है, बारहवीं का तीस फीसदी कार्य मूल्यांकन कापी का जांच हो चुका है। दसवीं और बारहवीं की एक करोड़ तैंतीस देख सकते हैं तैंतीस लाख आप लोगों को बता दीजिए, एक देख सकते हैं एक करोड़ तैंतीस लाख कापियों का मूल्यांकन पूरा किया जाना है। पूरा आप लोगों को ये बता दिया जाए। दसवीं के स्थगित पेपर किए गए निरस्त। दसवीं के दो स्थगित पेपर अब नहीं लिए जाने का फैसला हुआ है। दो विषयों की स्थगित परीक्षाओं के नाम लिए जाने से रिजल्ट घोषित करने में आसानी होगी, क्योंकि दसवीं की कापियों का पहले से मूल्यांकन शुरू हो चुका है। आप लोगों को बता दिया जाए कि इक्कीस मार्च को स्थगित हुई परीक्षा के विषय में यह फैसला लिया गया है। अब वे स्थगित पेपर नहीं लिए जाएंगे, मतलब है कि जो परीक्षा रह गई थी अब आयोजित नहीं की जाएगी। दसवीं के जो पेपर हो चुके हैं उनकी परफॉर्मेंस यानी नंबर के आधार पर स्थगित विषयों में नंबर दे दिए जाएंगे। आप लोगों के लिए बता दिया जाए, उनके नंबर के आधार पर ही रिजल्ट तैयार किया जाएगा। जो पेपर नहीं है, नहीं हो सके हैं, उनके आगे पास लिखा जाएगा, ठीक है। अब आप लोगों के लिए ये जानकारी भी बहुत ज़रूरी थी। अब आपको बता दी जाए बारहवीं कक्षा बारहवीं की परीक्षाएं का नौ जून से आपको पूरा बताऊंगा मैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कक्षा बारहवीं के स्थगित परीक्षाओं के लिए नई तारीखों का ऐलान किया गया है। नौ जून से सोलह जून तक कक्षा बारहवीं की परीक्षा ली जाएगी, ठीक है, नौ जून से सोलह जून तक। और आप लोगों को बता दिया जाए कि परीक्षा ली जाएगी प्रदेश भर में छत्तीस सौ सत्तावन परीक्षा केंद्र पर करीब साढ़े सात लाख से ज़्यादा परीक्षार्थियों शामिल होंगे। माध्यमिक शिक्षा मंडल ने परीक्षार्थियों के लिए यह सुविधा भी दी है कि जो जो भी परीक्षार्थियां लॉकडाउन में जिस ज़िले में रह रहे हैं वहीं वहीं से उन नए देख सकते हैं उन नए परीक्षार्थियों केंद्र से परीक्षा दे सकेंगे, ठीक है ना। जो परीक्षा केंद्र है वहीं से आप नज़दीकी आपका जो परीक्षा केंद्र है वहीं से आप परीक्षा दे सकते हैं। इसके लिए बोर्ड ने जारी किया है। तो साथियों आप लोगों के लिए खबर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें और अपना जानकारी बताएं। और हमारा वीडियो कैसा लगा साथियों कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी बताएं। आपको बता दूं कि रियल टू रियल वीडियो आप लोग खबर के साथ पाना है तो चैनल से ज़रूर जुड़ जाइएगा। फिर दोबारा ना कहिएगा कि आप लोगों को कोई खबर मिला नहीं, चाहे किसी भी। और आप लोगों को बता दिया जाए कि हमारे चैनल के जरिए आपको न्यू से नई अपडेट खबर मिलते रहेंगे। आएंगे नेक्स्ट वीडियो लेकर बहुत जल्द। जय हिंद दोस्तों।